परफेक्ट, क्या बात है।
पापा पता है, जब आप मेरे बाल बनाते हैं ना, मुझे जरा दर्द नहीं होता है।
<laughs> Thank you.
पर जब मम्मी बाल बनाती है, मुझे तो ऐसा लगता है कि मेरे सारे के सारे बाल टूट जाएंगे। पापा, मम्मी बाल कम बनाती है और डांटती ज्यादा है।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं बोलते। मम्मी तुम्हें डांटती है तो शायद तुम्हारे अच्छाई के लिए, भलाई के लिए, है ना?
नहीं पापा, मम्मी फिजूल में ही डांटती हैं। आप तो मुझे कभी नहीं डांटते ना? नहीं दादी, ना बड़े पापा, ना चाचू, ना बुआ, ये सब तो मुझे कभी नहीं डांटते। फिर हर वक्त मम्मी ही क्यों मुझे डांटती हैं?
लो तुम्हारी बस आ गई। <laughs> चलो Take care.
बाय पापा। Same here.
Ajay, आज का पेपर पढ़ा।
कोई खास खबर? ठीक है माँ, सच्चाई को झुठलाया भी तो नहीं जा सकता।
ये सच्चाई नहीं है, ये झूठ है। शकील निर्दोष है, मेरा मन कहता है, और मेरे मन की आवाज कभी झूठी नहीं हो सकती। मैंने उसकी आंखों में सच्चाई की चमक देखी है जो किसी कातिल में नहीं हो सकती।
नहीं माँ, कानून भावनाओं पर नहीं, गवाहों के बयान और सच्चाई पर चलता है। और सच्चाई यह है कि शकील ने खून किया है, संजय ने खुद उसे रंगे हाथ गिरफ्तार किया है।
कभी कभी जो आंखों से दिखाई देता है वो भी सच नहीं होता। शकील ने खून नहीं किया, इस सच्चाई को सामने आना ही होगा।
माँ, मैं भी भगवान से यही प्रार्थना करूंगा कि जिसने जुर्म किया उसी को सजा मिले, कड़ी से कड़ी सजा मिले।
इतना बड़ा हादसा हो गया और तेरे पापा भी यहां नहीं हैं। फिर मुझे अपना कर्तव्य पूरा करना होगा। मुझे कल्याणी सदन को इस तूफान से बचाना होगा।
ऊंचे आदर्शों का ढिंढोरा पीटने वालों की आज हकीकत सामने आ गई। मुझे देखकर तुम्हें आश्चर्य हुआ अजय, पर ना ही मुझे तुम्हें देखकर और ना ही अखबार में छपी हुई इस खबर को देखकर कोई आश्चर्य हुआ।
मैं और मेरे पिताजी हमेशा से ये जानते थे, कल्याणी सदन में जो छुपकर दो नंबर के खेल खेले जाते हैं ना, उसका पर्दाफाश तो एक ना एक दिन होना ही है। और देखो ना, आज शकील को हथकड़ियां पड़ गई, कल तुम्हारी माँ और
अपनी जबान को लगाम दो, बकवास कर रही हो तुम।
वाह, वेरी गुड। <laughs> एक तो चोरी और ऊपर से सीना चोरी। <laughs> अजय, वाकई तुम्हें मान गए, तुम बड़े दिलेर इंसान हो। और क्यों ना होगे, आखिर तो तुम कल्याणी चौधरी के बेटे जो हो।
कल्पना, एक लफ्ज भी और बोला ना तुमने
तो क्या कर लोगे? <laughs> आज तो तुम्हें सुनना ही है अजय। तुमने हमेशा मेरी जुबान बंद की, मुझे कभी कुछ नहीं कहने दिया, लेकिन आज मैं बोलूंगी और तुम सिर्फ सुनोगे अजय। वैसे अजय, तुम्हारी इस लाचारी को देखकर ना मुझे बहुत खुशी हो रही है, और सच कहूं ना तो तुमने भी बहुत खुशी महसूस करनी चाहिए। अरे भाई, आज तुम्हारी माँ का नाम हुआ है। हाँ, हो सकता है कि बदनाम होकर, लेकिन नाम तो हुआ। अखबार में फ्रंट पेज पर खबर छपी, तस्वीर आई। वाह वाह, आज तो तुमने और तुम्हारे सारे परिवार वालों ने फख्र महसूस करना चाहिए।
चली जाओ यहां से। सुना तुमने? तुम यहां से चली जाओ।
अजय, अजय, अब भी वक्त है, मेरी बात मान लो। इस पाप की नगरी को छोड़कर मेरे साथ मेरे पापा के घर चलो, वो भी तुम्हें जीजाजी जैसे एक कामयाब वकील बना देंगे।
मैं मर जाना पसंद करूंगा, लेकिन अपना दीन और ईमान बेचकर आदित्य जैसा घटिया और बेईमान इंसान नहीं बनूंगा। अब बहुत सुन लिया तुम्हारा। Now get lost.
विजय, आदित्य शानबाग नाम है मेरा। झूठ को सच और सच को झूठ कहलवा सकता हूं, दिन को रात और रात को दिन साबित कर सकता हूं। अदालत में गुनहगार को बेगुनाह और बेगुनाह को गुनहगार साबित करवा सकता हूं। अब आप बताइए, आप मेरे पास कैसे आए?
भाई साहब, आप रिश्ते में मेरे बड़े भाई के साड़ू लगते हैं। अगर आप मुझे आप न बुलाकर तुम कहेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा।
चलो ठीक है, तकल्लुफ छोड़ते हैं। आज से हम आपको आप नहीं तुम कहकर पुकारेंगे। बताओ काम क्या है?
भाई साहब, आपने सुना होगा कि कल्याणी सदन का एक कार्यकर्ता गिरफ्तार हुआ है जिसका नाम शकील है।
हाँ, आज सुबह के अखबार के एडिटोरियल कॉलम में मैंने पढ़ा और कल्याणी सदन के बारे में काफी कुछ अनाप शनाप लिखा हुआ था।
जी हाँ, और इस बात को लेकर माँ बहुत ज़्यादा दुखी है।
जाहिर है, जिस कल्याणी सदन को लोग मंदिर की तरह पूजते हैं, जिसके बारे में लोगों के मन में इतनी श्रद्धा है, अब उसके बारे में ऐसा कुछ लिखा जाए तो दुख तो होगा।
भाई साहब, लेकिन माँ का मानना यह है कि शकील बेगुनाह है।
लेकिन अखबार के हिसाब से तो सारे सबूत और सारे गवाह शकील के खिलाफ। इनफैक्ट उसको गिरफ्तार करने वाला पुलिस ऑफिसर और कोई नहीं बल्कि तुम्हारा छोटा भाई संजय है।
जी हाँ, मैं जानता हूँ कि यह सच है, लेकिन उसके बाद भी माँ का मानना यह है कि शकील बेगुनाह है।
देखो विजय, एक बात कान खोल के सुन लो कि कानून किसकी भावनाएं या विश्वास पर नहीं चलता, वो सिर्फ सबूत और गवाहों के हिसाब से चलता और सारे सबूत और गवाह शकील के खिलाफ।
भाई साहब, इसीलिए तो मैं आपके पास आया हूँ।
चलो ठीक है, मैं अदालत में शकील का केस लड़ने को तैयार हूं, लेकिन
लेकिन क्या?
विजय, शायद तुमने मेरी फीस के बारे में।
जी मैं जानता हूँ, मैं इस बात को अच्छी तरह से जानता हूँ कि रिश्ते अपनी जगह होते हैं और प्रोफेशन अपनी जगह। भाई साहब, आपकी जितनी भी फीस होगी मैं दूंगा, बस आप इस केस को अपने हाथ में ले लीजिए।
ठीक है विजय, विजय माजी से कहना कि वो चैन की नींद सो सकती हैं क्योंकि ये केस अब मेरे हाथ में है और आदित्य शानबाग कोई केस नहीं हारता।
Thank you भाई साहब, thank you very much.
अरे विजय, तुम यहाँ कब आए? ये लो प्रसाद।
आज मैंने पेपर में पढ़ा, ये सब कैसे हुआ? सुबह से घर पे फोन ट्राई कर रही हूँ, एंगेज लग रहा है और कल्पना का मोबाइल भी ऑफ है। माँ जी भी इस घटना से बहुत अपसेट हुई होंगी। जाहिर है उम्र भर की सारी पुण्य कमाई।
हाँ भाभी, माँ बहुत दुखी है और इसी सिलसिले में मैं आदित्य भाई साहब से मिलने आया था, क्योंकि मुझे भी पूरा विश्वास है कि शकील भाई ऐसा नहीं कर सकते।
तुम्हारे आदित्य के पास आने से ही मैं केस की नज़ाकत को समझ सकती हूँ। कल्याणी सदन में जिस प्रकार बच्चों को आदर्श और संस्कार सिखाए जाते हैं, उससे मुझे भी पूरा यकीन है कि शकील बेकसूर है।
हाँ भाभी, लेकिन इस समय हालात ऐसे बन गए हैं कि हर आदमी शकील भाई को कसूरवार समझ रहा है, लेकिन माँ को विश्वास है कि शकील भाई ऐसा वैसा कुछ भी नहीं कर सकते और माँ का विश्वास कभी गलत नहीं हो सकता। चलता हूँ।
कल्याणी देवी, आपके सदन के कार्यकर्ता शकील को पुलिस ने रंगे हाथों खून करते पकड़ा है। आपको इस बारे में क्या कहना है?
उसे पुलिस ने जरूर पकड़ा है, पर मैं नहीं मानती कि वो मुजरिम है।
लेकिन सुना है हर सबूत हर गवाह
उसके खिलाफ है, मैं जानती हूँ। पर भगवान भी आकर मुझे ये बात कहे ना, तो भी मैं मानने के लिए तैयार नहीं हूँ।
कल्याणी जी, ये आपके पर्सनल विश्वास की बात है, इससे उस वारदात की सच्चाई को झुटलाया नहीं जा सकता।
इससे आपकी और आपके सदन की काफी बदनामी हुई है। जनता की नजर में आपकी छवि बिगड़ी है और आप।
मैं आपकी बातों से सहमत हूँ, पर इस सदन का कोई भी कार्यकर्ता इतना बड़ा अपराध नहीं कर सकता।
चलिए, इतना बड़ा अपराध आपके सदन के कार्यकर्ता ने किया और वो जनता के सामने भी आ गया, पर छोटे मोटे अपराध जो जनता के सामने नहीं आए वो तो आपके सदन में।
आप कहना क्या चाहती हैं?
वही जो आज सबकी जुबान पर है।
आप इस कल्याणी सदन की आड़ में लोगों का कल्याण करने के बजाय आप उन्हें गलत संस्कार देकर उन्हें विनाश की राह पे लेके जा रही हैं।
आपका ये सदन नेक और अच्छे काम करने वाले लोगों के लिए नहीं है, बल्कि गलत काम करने वाले गुंडों का अड्डा है। आप यहाँ गैर कानूनी काम करवाती हैं।
और हमने यहाँ तक भी सुना है कि आपने चीप पब्लिसिटी गेन करने के लिए खुद ये प्लान बनाया और अपने कार्यकर्ता के हाथों ये खून करवाया और फिर अपने ही बेटे इंस्पेक्टर के हाथों उसे।
बस कीजिए, बस कीजिए।
आप मीडिया के जरिए मुझे और मेरे सदन को यूं जलील मत कीजिए, मेरे जीवन भर की तपस्या को यूं कलंकित मत कीजिए। मेरा बच्चा तो गलती से हत्या के जुर्म में पकड़ा गया है, पर आप मेरे चरित्र की हत्या मत कीजिए। भगवान के लिए यहां से चले जाइए, प्लीज चले जाइए।
कल्याणी जी,
कल्याणी जी, हमारे स्टोर में आपका माल आता है और हर माल पे आपके कल्याणी सदन का लेबल होता है। लेकिन अब ये खूनी वारदात के बाद आपका सदन इतना बदनाम हो गया है, मुझे नहीं लगता कि हम आपका माल बेच सकेंगे।
सेठ जी,
प्लीज हमारा जो भी ऑर्डर है कैंसिल कर दीजिए, प्लीज।
हम डरे ना हो कभी जो मुश्किलों का सामना, इस जहां में सब सुखी हो हम करें ये कामना। सच के रास्ते पे हमारे, सच के रास्ते पे हमारे डगमगाए ना कदम। अपने बच्चों पे ऐ मालिक इतना करना तू करम। अपने बच्चों पे ऐ मालिक इतना करना तू करम।
बाबूजी नमस्कार। अच्छा हुआ बाबूजी आप आ गए, हमारे यहाँ बहुत बड़ा हादसा हो गया है। हम वो अपने शकील भाई,
हाँ, वो मैंने पेपर में पढ़ा। कल्याणी कहाँ है?
वो अपने ऊपर चैम्बर में। बाबूजी, माँ जी ने कल से एक दाना भी अन्न का नहीं खाया है, वो बहुत परेशान है, बिल्कुल टूट सी गई है। आप उन्हें समझाइए, हमारी हिम्मत तो उन्हें समझाने की बिल्कुल।
जयराम जी, चिंता मत कीजिए, सब ठीक हो जाएगा।
कल्याणी,
देखिए ना कितना बड़ा हादसा हो गया।
मुझे पता चला, जयराम जी ने भी मुझे बताया।
मैंने कभी किसी का दिल नहीं दुखाया। भगवान ये कैसा इम्तिहान ले रहा है मेरा।
कल्याणी, मैं तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं देख सकता और ना ही तुम्हें दुखी और कमजोर देखना चाहता हूं।
शकील का दर्द मुझसे देखा नहीं जा रहा। वो बेगुनाह न जाने किस जाल में फंस गया।
मुझे शकील पर भी पूरा भरोसा है, पर तुम टूट जाओगी तो कैसे चलेगा कल्याणी? आंसू इंसान को कमजोर बना देते हैं। इस लड़ाई को अपनी हर बाजी की तरह तुम्हें जीतना ही है। याद है कल्याणी, वक्त की आंधी ने एक बार मुझे भी बिखेर दिया था, तब तुमने ही मुझे संभाला था, संवारा था। वही आत्मविश्वास आज मैं तुम में देखना चाहता हूं। संभालो अपने आप को।
पता नहीं चल रहा है क्या करूं। कल शकील की पेशी है।
मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा।
नहीं, आप क्यों परेशान होते हैं? आपका हौसला और विश्वास मेरे साथ है तो ये लड़ाई भी मैं जीत लूंगी।
मुझे तुम पर पूरा भरोसा है, ये लड़ाई तुम जरूर जीतोगी, जरूर।
बस, नो फोटोग्राफ्स।
है ये हकीकत, कर्म है करते सपनों को साकार। रिश्तों की हो कदर जहाँ पे, महके दिलों में प्यार, महके दिलों में प्यार। Ghar Sansaar, Ghar Sansaar.